Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट conjunction के ऊपर बात करेंगे। दोस्तों, बैकग्राउंड से कुछ नॉइज़ आ रहा होगा तो आप उसको इग्नोर कीजिएगा। दोस्तों, आज हम राहु और बुध, मरकरी और राहु का जो conjunction है उस विषय पे हम बात करेंगे। दोस्तों, इससे पहले मैंने conjunction के ऊपर और भी बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, तो अगर आपने उन वीडियोस को अभी तक नहीं देखा है तो कृपया जाकर उन वीडियोस को देख लें। उन वीडियोस की प्लेलिस्ट का लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, तो आप उन वीडियोस को अभी जाकर विज़िट कीजिए। दोस्तों, आज हम बात करेंगे राहु और बुध के conjunction के ऊपर, लेकिन इससे पहले हम राहु और बुध के conjunction के ऊपर चर्चा शुरू करें, मैं आपको पहले conjunction को अच्छी तरह से समझा देता हूँ कि conjunction यानी युक्ति होता क्या है। देखिए दोस्तों, conjunction मतलब क्या होता है। Conjunction का मतलब होता है कि जब दो या दो से ज़्यादा ग्रह हैं, जब दो या दो से ज़्यादा ग्रह एक ही भाव में और एक ही राशि में होते हैं तो एक conjunction हो, बनता है। Conjunction तब एक और तरीके से बनता है जब दोनों ग्रह एक दूसरे को आमने सामने से देखें, यानी एक दूसरे के एक साथ के दूरी पे हो। मान लीजिए मरकरी फर्स्ट हाउस में है, राहु सेवेंथ हाउस में है, या मान, मान लीजिए मरकरी सेवेंथ हाउस में है, राहु फर्स्ट हाउस में है, या मान लीजिए मरकरी फोर्थ हाउस में है, राहु टेंथ हाउस में है। तो जब दो ग्रह एक दूसरे को इस एक साथ की दूरी से देखते हैं, एक दूसरे के आमने सामने होते हैं, इसको भी हम conjunction कह सकते हैं। एक ही राशि में या एक ही भाव में जब दो या दो से ज़्यादा ग्रह मौजूद होते हैं तो उसको हम conjunction कहते हैं। ये तो आप समझ गए दोस्तों। अब हम ये जान लेते हैं कि conjunction कितना स्ट्रांग हो सकता है, कितना पावरफुल हो सकता है। देखिए दोस्तों, मान लीजिए कि राहु और बुध की युति है, राहु और बुध का conjunction है, तो राहु और बुध एक ही भाव में है, एक ही राशि में है, ये तो आप समझ गए। अब ये जान लीजिए कि मान लीजिए कि राहु की डिग्री, राहु की डिग्री पंद्रह डिग्री है और बुध की डिग्री सोलह डिग्री है, तो राहु और बुध एक दूसरे के बहुत क्लोज हैं डिग्रियों में, उन दोनों के बीच केवल एक डिग्री का डिफरेंस है। ऐसे में ये conjunction, ये युति बहुत स्ट्रांग होगा। अगर मान लीजिए राहु पंद्रह डिग्री पे है, बुध उनतीस डिग्री पे है, तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो गया इनके डिग्रीज़ में, तो ये conjunction उतना पावरफुल नहीं बनेगा। इसीलिए conjunction के पावरफुल होने के लिए दोनों ग्रहों की जो डिग्रीज़ है वो बहुत क्लोज़ होनी चाहिए, दोनों ग्रह एक दूसरे से बहुत क्लोज़ होने चाहिए, तभी जा कर के एक अच्छा conjunction, एक अच्छी युति बनती है।
यहाँ एक और बात है दोस्तों, मान लीजिए कि हम राहु और बुध का conjunction के बारे में बात कर रहे हैं और उसको कोई तीसरा ग्रह देख लेता है। ऐसे में राहु और बुध को अगर कोई तीसरा ग्रह देख लेगा तो राहु और बुध का कंप्लीट रिजल्ट, कंप्लीट फलादेश आपको नहीं मिल पाएगा। उस तीसरे ग्रह का भी आपको फलादेश मिलेगा, उस तीसरे ग्रह का भी आपको प्रभाव राहु और बुध के conjunction में मिलेगा। ऐसे में ये जो conjunction है ये बहुत ज़्यादा डाइल्यूट हो जाएगा, तो इस conjunction का आपको पूरा रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। दोस्तों, राहु और बुध के conjunction पे हम बात कर रहे हैं तो इस वीडियो में हम राहु और बुध के उसी फलादेश को बताएंगे जिसमें राहु और बुध की conjunction बहुत स्ट्रांग बनी है, बहुत पावरफुल conjunction है और कोई अलग ग्रह इसको नहीं देख रहा है। ये जो इस वीडियो में जब मैं आपको बात बताऊंगा राहु और केतु के conjunction के बारे में, वो मैं इस बात को ध्यान में रख के बताऊंगा कि राहु और केतु एक दूसरे के साथ बहुत क्लोज conjunction में है और कोई तीसरा ग्रह उसको नहीं देख रहा है, उसके conjunction को डाइल्यूट नहीं कर रहा है। तो जो भी वीडियो मैं मैं आगे आपको बताऊंगा उसमें इस बात का मैं ध्यान रखूंगा, तो आप भी इस conjunction को उसी तरह से समझिएगा। तो चलिए दोस्तों, राहु और बुध की conjunction के ऊपर बात करते हैं। दोस्तों देखिए, राहु और बुध के conjunction के ऊपर मैं बात करूं उससे पहले मैं आपको राहु और बुध के बारे में बताना चाहता हूं। अगर आपने राहु और बुध को समझ लिया तो आपके लिए राहु और बुध का जो conjunction है, राहु और बुध की जो युति है, उसको भी समझना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हम राहु के विषय में पहले जानते हैं। देखिए दोस्तों, राहु जो है एक छाया ग्रह है। राहु असलियत में कोई ग्रह नहीं है। हमारे सौर मंडल में, हमारे सोलर सिस्टम में राहु असलियत में कोई ग्रह है ही नहीं। राहु एज अ ग्रह एग्जिस्ट करता ही नहीं है। राहु एक छाया ग्रह है। राहु को हम कल्पना करते हैं। देखिए दोस्तों, एक राक्षस था स्वरभानु। स्वरभानु नाम का एक राक्षस था जिसका भगवान विष्णु ने सर काट दिया था। तो सर अलग होकर राहु हो गया और धड़ अलग होकर केतु हो गया। उसी से राहु आया है। राहु एक राक्षस का सर है, इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं। देखिए दोस्तों, राहु जो है वो बहुत ही चालाक है, बहुत ही चतुर है, बहुत ही इंटेलिजेंट है, बहुत ही लोभी है। राहु जो है वो बहुत इंटेलिजेंट, बहुत ब्रेव, बहुत चतुराई है उसमें। राहु जो है वो प्लानिंग करने में, योजनाएं योजनाओं को बनाने में मास्टर है। राहु के पास मास्टर प्लान होता है, हर चीज़ का मास्टर प्लान। जब भी कोई इंसान राहु से प्रभावित होता है, ऐसे इंसान के अंदर बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन होता है, किसी भी चीज़ को लेकर पागलपन या दीवानापन होता है। राहु बहुत ज़्यादा प्लानिंग करता है, बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड है चीज़ों को लेकर। उसे बस चीज़ें चाहिए, किसी भी हालत में राहु को चीज़ें चाहिए। राहु को इस बात से थोड़ा भी फ़र्क नहीं पड़ता है कि तरीका सही है कि तरीका गलत है। राहु को बस कोई भी चीज़ चाहिए, किसी भी हालत में चाहिए, और राहु उसके लिए कुछ भी कर सकता है।
तो इस तरह का कुछ राहु का स्वभाव है। राहु बहुत ज़्यादा लालची है, राहु बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड है चीज़ों को लेकर। जो भी इंसान राहु से प्रभावित होता है वो बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि राहु एक राक्षस का सर है, तो राहु बस खाना चाहता है, राहु बस चीज़ों को निगलना चाहता है अपने मुंह से, लेकिन राहु के पास कोई शरीर तो है नहीं, तो राहु उन चीज़ों को पचा नहीं पाता है। राहु भूखा है, इसीलिए राहु खाना चाहता है। दोस्तों, बहुत सारे पॉलिटिशियंस के, बहुत सारे बड़े-बड़े राजनेताओं की कुंडली में आपको राहु का रोल मिलेगा, क्योंकि राहु सत्ता का लोभी है। राहु जो है वो राजनीति का कारक है। राहु जो है इसका मेन प्लेनेट है। राहु को कूटनीति, राजनीति, चाणक्य नीति बहुत अच्छे से आती है। राहु इन सब चीज़ों में माहिर होता है। दोस्तों दोस्तों हम इस कलयुग में जीते हैं। ये जो कलयुग है वो पूरा राहु से ही चल रहा है। जिस कलयुग में हम अभी हैं वो पूरा राहु का ही then है। अभी जो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और यूट्यूब पे आपको राहु बुध के कंजंक्शन के ऊपर वीडियोस बना के बता रहा हूँ, इसके इसमें भी कहीं ना कहीं राहु का योगदान है। राहु जितनी भी टेक्नोलॉजी है, जितनी भी कम्युनिकेशन है, जितनी भी ऑनलाइन चीज़ें हैं, उन सब का कारक भी राहु है। बोला ना मैंने, कलयुग में हर चीज़ राहु से चलता है, ये दुनिया राहु से चलती है। तो राहु बहुत ही इम्पोर्टेंट प्लेनेट है। दोस्तों, राहु जो है वो रूप बदलने में माहिर है। भगवान विष्णु से बचने के लिए स्वर्भानु नाम के राक्षस ने अपना रूप बदल लिया था। तो इससे हम ये पता कर सकते हैं कि राहु जो है वो रूप बदलने में मास्टरमाइंड है। राहु किसी का भी रूप ले सकता है। इसीलिए जो लोग एक्टर्स होते हैं, जो लोग कलाकार होते हैं, उनकी कुंडलियों में भी राहु बहुत एक्टिव होता है। जितने भी लोग मजिशियंस होते हैं, इल्यूजनिस्ट होते हैं, बड़े-बड़े फ्रॉड करने वाले लोग होते हैं, उन सब की कुंडली में भी राहु का रोल होता है। मैंने कहा ना आपको, राहु को बस चाहिए, किसी भी हालत में उसको चाहिए, फिर चाहे उसके लिए उसको जो करना पड़े वो करेगा, बस उसको वो चीज़ हासिल करना है। जीवन में जो वो चाहता है राहु, उसको वो चीज़ चाहिए। तो राहु से ऑब्सेस्ड लोगों में भी आपको ये सारी क्वालिटीज़ देखने को ज़रूर मिलेंगी। दोस्तों, राहु जो है बहुत पैशनेट है, बहुत एम्बिशियस है, उसके पास प्लानिंग करने की बहुत गज़ब की क्षमता है। राहु एक ऐसा ग्रह है जो इंसान को बहुत ज़्यादा दीवाना बनाता है किसी भी चीज़ के प्रति। राहु के अंदर ये दीवानापन मौजूद होता है। दोस्तों, इसके अलावा जितने भी लोग रिसर्च में जाते हैं, जितने भी लोग रिसर्चर होते हैं, साइंटिस्ट होते हैं, जो लोग खोज करते हैं, उनके ऊपर भी राहु का प्रभाव होता है। बहुत सारे साइंटिस्ट की कुंडली में आपको राहु का इम्पैक्ट मिल जाएगा। इनफैक्ट बहुत सारी डिस्कवरीज, बहुत सारे इन्वेंशन जो हुए हैं वो सब राहु की दशा में ही हुए हैं। दोस्तों, अभी तक तो आप राहु के नेचर को समझ ही गए होंगे कि राहु कैसा है, राहु का स्वभाव कैसा है, राहु का नेचर कैसा है। तो अब हम ज़रा बुध के बारे में बात कर लेते हैं कि बुध ग्रह क्या होता है और ज्योतिष में बुध ग्रह की क्या भूमिका है।
देखिए दोस्तों, बुध जो है एक बच्चा है, एक छोटा सा प्यारा सा बच्चा है। बुध एक राजकुमार है, Mercury is prince, prince charming. जो राजकुमार है, जो युवराज है, वो बुध है। बुध की ज्योतिष में वही भूमिका है, एक राजकुमार की, एक छोटे बच्चे की, जो बहुत चार्मिंग है, जो बहुत एडोरेबल है, जो बहुत लविंग है। बुध जो है, मरकरी जो है, वो सिग्निफिकेटर होता है बिजनेस का। जो भी लोग बिजनेस में बहुत अच्छे होते हैं, जिनके अंदर बहुत अच्छी बिजनेस स्किल्स होती हैं, उनके अंदर मरकरी का, बुध का इम्पैक्ट ज़रूर होता है। दोस्तों, मरकरी जो है हमारे कम्युनिकेशन का कारक होता है, हमारे बातचीत का, हमारे वे ऑफ स्पीकिंग का, हमारे वे ऑफ टॉकिंग का कारक मरकरी होता है। तो इन लोगों के अंदर बुध बहुत मजबूत होता है। जो लोग कम्युनिकेशन में होते हैं, बहुत अच्छे स्पीकर होते हैं, बहुत अच्छे ओरेटर होते हैं, बहुत अच्छे एंकर होते हैं या बहुत कलात्मक तरीके से बोलते हैं, अपनी बात मनवा लेते हैं, उसमें बुध का बहुत इम्पोर्टेंट होता है। दोस्तों, मरकरी जो है वो सॉफ्टवेयर का कारक है। जितनी भी सॉफ्टवेयर है इस दुनिया में, उसके ऊपर मरकरी का इम्पैक्ट कहीं ना कहीं ज़रूर होता है। मरकरी के से प्रभावित लोग बहुत ही ज़्यादा चार्मिंग होते हैं, बहुत ही ज़्यादा एडोरेबल होते हैं। वो अपनी एज से कुछ साल कम ही दिखा करते हैं। दोस्तों, याद कीजिए अपने बचपन के दिन, जब आप अपनी क्लास में पढ़ते थे और टीचर सभी बच्चों को एक ही बात पढ़ाता था। स्कूल में टीचर्स हर बच्चे को एक कंसेप्ट समझाता था, लेकिन कुछ बच्चे होते थे जो उस कंसेप्ट को बहुत ईजीली समझ जाते थे और कुछ बच्चों को उन कंसेप्ट्स को समझने में बहुत टाइम लगता था। तो जो वो तो जो वो क्विक बच्चे थे ना, वो जो ऐसे बच्चे थे ना जो उन कंसेप्ट्स को बहुत ईजीली समझ जाते थे, कहीं ना कहीं उनकी कुंडली में बुध मजबूत था, तभी उनका आईक्यू लेवल बहुत अच्छा है। बुध बहुत लॉजिकल है, बुध बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है। इसीलिए वो जो बच्चे जिनका आईक्यू लेवल अच्छा था और जो चीज़ों को अच्छे से समझ जाते थे, एक ही बार में समझ जाते थे, उस उनके ऊपर बुध का प्रभाव होता था। आपने देखा होगा कि कुछ बच्चे बहुत दिक्कत हो जाता है उनको समझने में और कुछ बच्चे एक ही बार में समझ जाते हैं। दोस्तों, इसलिए ऐसा होता है क्योंकि उन बच्चों के ऊपर बुध का इम्पैक्ट होता है, उनकी कुंडली में बुध बहुत मजबूत होता है। बहुत सारे आपको ऐसे मैथमेटिशियंस मिल जाएंगे, बहुत सारे आपको ऐसे कॉमेडियन मिल जाएंगे जिनकी कुंडली में मरकरी बहुत स्ट्रांग है। दोस्तों, बुध जो है हमारे बुद्धि और हमारे आईक्यू का कारक ग्रह है। वैसे तो बुध के और भी बहुत सारे सिग्निफिकेशंस हैं, बहुत सारे कारक हैं। मैं मैं आपको उन सब चीज़ों के बारे में बता सकता हूँ, पर इतना आपके लिए काफ़ी होगा बुध के बारे में जानना। और इतना मैंने आपको बता दिया है कि आप राहु और बुध की युति को बहुत आसानी से समझ जाते हैं।
तो तो दोस्तों, मैंने आपको राहु के बारे में बता दिया, बुध के बारे में बता दिया। हाँ, मैंने ब्रीफ में बताया है, एक बर्ड्स आई व्यू आपको दिया है, पर इतना आपके लिए काफ़ी होगा। दोस्तों, अब ये जान लेते हैं कि राहु और बुध की जो युति है उसका क्या पॉजिटिव प्रभाव होता है। जब भी कुंडली में राहु और बुध साथ में बैठते हैं या एक दूसरे के आमने सामने होते हैं एक साथ की दूरी पर, जब भी उनके बीच में एक स्ट्रॉन्ग Conjunction बनता है, एक स्ट्रॉन्ग युक्ति बनती है, तो राहु और बुध ये जो दो ग्रह हैं, इनके Conjunction का पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या होता है। देखिए दोस्तों, राहु और बुध की जो युति है ये बहुत ही स्ट्रेंज युक्ति है, बहुत ही अनोखी युति है। राहु जो है बुध को अपना दोस्त मानता है और बुध की भी राहु से अच्छी बनती है। राहु और बुध के बीच में दोस्ती है, बहुत घनिष्ठ मित्रता है। तो जब दो ग्रह आपस में मित्र हैं, आपस में अच्छे से मित्रता है उन दोनों के बीच में, तो फिर उनके Conjunction का आपको Positive रिजल्ट ज़रूर देखने को मिलेगा। ओवरऑल ये एक बहुत ही अच्छा Conjunction है, एक बहुत ही यूनिक Conjunction है। राहु और बुध की Conjunction का सबसे अच्छा बात यह है कि जिस भी जातक की कुंडली में राहु और बुध की युति होती है, ऐसे लोग बहुत इंटेलिजेंट होते हैं। इनका जो इनका जो इंटेलेक्ट होता है वो रेजर शार्प होता है। बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट जो वर्ड है वो राहु और बुध Conjunction वालों के लिए कहा जा सकता है। इन लोगों का जो आईक्यू लेवल होता है वो बहुत अच्छा होता है। किसी भी चीज़ को ये एक बार में समझ जाते हैं, एक बार में जान लेते हैं, एक बार में पकड़ लेते हैं। ये इनकी बहुत अच्छी बात होती है कि ये किसी भी चीज़ को एक बार में समझ जाते हैं। इनके अंदर बहुत अच्छी लॉजिकल एबिलिटीज़ होती है, बहुत अच्छी इनके अंदर रीजनिंग एबिलिटीज़ होती है, बहुत अच्छी इनके अंदर क्रिटिकल थिंकिंग होती है, एनालिटिकल स्किल्स इनकी अच्छी होती है। क्योंकि जो कि देखिए दोस्तों, राहु जो है वो किसी भी चीज़ को एक्सपैंड करता है और बुध जो है वो जिस ग्रह के साथ रहता है उसका स्वभाव ले लेता है। बुध जिस ग्रह के साथ युक्ति करता है उसके जैसा हो जाता है। बुध न पुरुष है न स्त्री है। बुध पुरुष भी हो सकता है, स्त्री भी हो सकता है। जब बुध राहु के साथ बैठता है तो राहु क्या है? राहु एक तरह का एक्सपेंशन है और बुध क्या है? बुध आपकी बुद्धि है। तो राहु जो है ऐसे व्यक्तियों का जो बुद्धि होता है उसको एक्सपेंड कर देता है, उसको बड़ा कर देता है। तो ऐसे इंसान बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, बहुत ज़्यादा लॉजिकल होते हैं, इनका आईक्यू लेवल बहुत अच्छा होता है। ऐसे लोगों का थोड़ा सर, इनका जो फोरहेड है वो थोड़ा बड़ा हो सकता है, क्योंकि राहु जो है वो एक्सपेंशन है और बुध जो है वो आपका फोरहेड है। तो ऐसे इंसान का जो फोरहेड है वो थोड़ा बड़ा हो सकता है। दोस्तों, राहु और बुध युक्ति वाले लोगों का कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा होता है। ये लोग बहुत अच्छे से कम्युनिकेट करते हैं। जिस भी इंसान के साथ ये रहते हैं ये उस इंसान से उसी तरह की बातें करते हैं।
उस इंसान से उसी टॉपिक पे बात करते हैं जिस टॉपिक पे वो इंसान महारती है। इनको बहुत अच्छे से पता है किससे कैसे बात करना है, किसको कैसे खुश करना है। सबको खुश रखते हैं ये लोग, सबसे अच्छे से बात करते हैं ये लोग। जैसे मान लीजिए कि ये लोग टीचर के पास गए तो टीचर से ज्ञान की बातें करेंगे, किसी दोस्त से मिले तो दोस्त यारी वाली बातें करेंगे, किसी मैथमेटिशियन से मिले तो उससे मैथमेटिक्स के ऊपर बात करेंगे, किसी डॉक्टर से मिले तो मेडिकल प्रोफेशन में बात करेंगे। तो जिस भी प्रोफेशन में ये लोग हैं और जिस भी लोगों से ये मिलते हैं, ये उनसे उसी तरह की बातें करते हैं। इन लोगों का सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छा होता है। मैंने कहा ना कि वही लोग कॉमेडियंस बनते हैं जिनकी कुंडली में बुध अच्छा होता है। तो इन लोगों का जो सेंस ऑफ ह्यूमर है वो बहुत शानदार होता है। ऐसे लोग हमेशा अपने दोस्तों को, अपने पार्टनर्स को या अपने आसपास वालों को हंसाते रहते हैं। इनका सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छा होता है। ये बात बात पे जोक्स मारते हैं और लोग इनके जोक पे हंसते हैं। दोस्तों, ऐसे लोगों का जो आंगन होता है या इन लोगों का, इन लोगों के घर में जो हॉल होता है वो बहुत बड़ा होता है, क्योंकि बुध हॉल का कारक है और राहु उसको एक्सपेंड कर देता है। ऐसे लोग रिसर्च में बहुत अच्छा कर सकते हैं। इन लोगों को रिसर्च के क्षेत्र में बहुत सफलता मिल सकती है। अगर ये लोग सॉफ्टवेयर की दुनिया में जाते हैं, अगर ये लोग इंजीनियर बनते हैं, अगर ये लोग सीएस फील्ड में जाते हैं, कंप्यूटर साइंस में जाते हैं, तो वहाँ इन्हें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सक्सेस मिल सकती है। अगर ये लोग आईआईटीज़ की तैयारी करते हैं और ये लोग सपोज़ कीजिए कि इनको आईआईटी मिल जाता है और उसमें सीएस ब्रांच मिल जाता है या बीटेक सीएस करते हैं, तो ये लोग उस क्षेत्र में बहुत अच्छा करते हैं, बहुत ग्रेट अचीवमेंट ये प्राप्त कर सकते हैं। तो इन लोगों को इस क्षेत्र में जाना चाहिए और ये लोग इस क्षेत्र में जाते हैं। जो बड़े-बड़े मैथमेटिशियंस होते हैं, जो बड़े-बड़े मैथमेटिक्स के स्कॉलर्स होते हैं, उनकी कुंडली में भी कहीं ना कहीं राहु और बुध की युति होती है। दोस्तों, इन लोगों का दिमाग बहुत शार्प होता है। ये लोग किसी भी चीज़ को बहुत अच्छे से एनालाइज कर लेते हैं और प्रॉब्लम से बहुत जल्दी बाहर आ जाते हैं। ये लोग जब दूसरों को कुछ सजेस्ट करते हैं तो बहुत अच्छा सजेस्ट करते हैं, क्योंकि इन लोगों का लॉजिकल एबिलिटी बहुत अच्छा होता है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया। राहु और बुध युक्ति वाले लोग बहुत अच्छे राइटर भी बन सकते हैं। देखिए दोस्तों, राहु और बुध की युक्ति एक बहुत ही शानदार युक्ति है। ये लोग जिस भी क्षेत्र में जाएंगे उसमें इनको सफलता ज़रूर मिलेगा, और अगर ये बुध से जुड़े क्षेत्र में जाते हैं तो सफलता की गारंटी और भी ज़्यादा है। लेकिन दोस्तों, इस युक्ति का एक डार्क साइड भी है। हर युक्ति का, हर कंजंक्शन का एक पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट होता है। मैं उस विषय में आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, अगर राहु और बुध की युक्ति सही से नहीं बनी है, मतलब शत्रु राशियों में बनी है, चंद्रमा की राशि में बनी है या सूर्य की राशि में बनी है, या राहु और बुध की युति के ऊपर किसी और ग्रह का प्रभाव है, या राहु और बुध की जो युति है वो गलत नक्षत्र में बनी है, तो इसके निगेटिव इम्पैक्ट भी हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि कोई अगर युक्ति बनी है तो वो आपको पॉजिटिव रिजल्ट ही देंगी। अगर उस युक्ति का एनर्जी सही से काम नहीं किया तो वो conjunction आपको गलत रिजल्ट भी दे सकती है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि राहु और बुध की युक्ति का निगेटिव इम्पैक्ट क्या होगा। अभी तक तो आपने पॉजिटिव इम्पैक्ट को जाना, अब मैं नेगेटिव इम्पैक्ट बताता हूँ। देखिए दोस्तों, राहु और बुध की युक्ति थोड़ी नेगेटिव भी हो सकती है अगर ये कुंडली में गलत राशियों में बनी हो तो। राहु और बुध की युक्ति इंसान को बहुत सारी बीमारियां भी देता है। ऐसे लोगों को कोई ना कोई नर्वस सिस्टम से रिलेटेड बीमारी हो सकता है। या तो इनको अल्जाइमर हो सकता है, या फिर इनको नर्वस नर्वस सिस्टम में कोई दिक्कत हो सकता है, या फिर कोई साइकेट्रिक इलनेस हो सकता है, या फिर मल्टीपल पर्सनालिटी डिसऑर्डर हो सकता है। कोई ना कोई नर्वस सिस्टम से रिलेटेड बीमारी, साइकाइट्री या न्यूरोलॉजी से रिलेटेड बीमारी इनको हो सकती है। कहीं ना कहीं इनको रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड बीमारी भी हो सकती है। ऐसा भी देखा गया है कि राहु और बुध युक्ति वाले को स्किन डिजीज़ बहुत ज़्यादा होता है, चर्म रोग से ये लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। लेकिन दोस्तों, इसका नेगेटिव रिजल्ट आपको तभी देखने को मिलेगा जब ये युक्ति, जब ये conjunction जो है वो अच्छे से नहीं बनी होगी, नेगेटिव बनी होगी। देखिए दोस्तों, राहु और बुध युक्ति बहुत बड़े-बड़े क्रिमिनल्स को भी पैदा करता है। अगर राहु और बुध की युक्ति सही से नहीं बनी है तो इंसान का दिमाग खुरापाती हो जाता है, इंसान गलत चीज़ों में अपना दिमाग लगाता है। जितने भी तरह के साइबर फ्रॉड हैं, जितने भी तरह के गलत सलत हैकर हैं, ये लोग जो है राहु और बुध की युक्ति से प्रभावित लोग होते हैं, जिसका गलत इम्पैक्ट उनके जीवन पे पड़ता है। ये लोग फ्रॉड करते हैं, लोगों को ठगते हैं साइबर की दुनिया में या फिर हैकिंग की दुनिया में। तो ये लोग बहुत गलत तरीके से इस युक्ति का परिणाम भोगते हैं। तो इस तरह से ये युक्ति बहुत गलत भी हो सकती है। आपने बहुत सारी हॉलीवुड मूवीज़ में देखा होगा या आपने बहुत सारे बड़े-बड़े टीवी शोज़ में देखा होगा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बहुत बड़ा-बड़ा क्राइम करते हैं या जो बहुत गलत सलत चीज़ें करते हैं और कोई उनको पकड़ नहीं पाता। तो इस तरह की जो बुद्धि है, इस तरह का जो दिमाग है, वो सिर्फ राहु और बुध ही दे सकता है, जो कि एक बहुत ही गलत चीज़ है, एक बहुत ही गलत सोच है। तो इस तरह की सोच को भी राहु और बुध जन्म दे सकता है। लेकिन दोस्तों, ये सब तभी होगा जब राहु और बुध की एनर्जी निगेटिव हो जाएगी। ऐसे लोग दूसरों को धोखा भी दे सकते हैं, दूसरों को चीट भी कर सकते हैं। मैंने कहा ना आपसे, ये लोग बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, इनके लिए किसी को चीट करना बहुत बड़ी बात नहीं होती है। ये लोग ऐसा भी कर सकते हैं, इस युक्ति वाले लोग। तो इस तरह से ये युक्ति नेगेटिव रिजल्ट भी दे सकता है। इन लोगों का अगर दिमाग ख़राब हो जाता है तो ये लोग रिलेशनशिप में भी, रिश्तों में भी दूसरों को चीट करते हैं। इस तरह की टेंडेंसी इनकी हो जाती है।
ये लोग हर तरह का फ्रॉड भी कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो ये युक्ति, ये जो conjunction है, वो अगर अपना नेगेटिव रिजल्ट देने लगे, अगर अपना नेगेटिव इफेक्ट देने लगे तो बहुत ख़राब तरीके से ये conjunction फिर सामने आता है। तो दोस्तों, अभी तक तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा कि राहु और केतु, राहु सॉरी राहु और बुध की जो युक्ति है, राहु और बुध का जो conjunction है, उसका क्या Positive रिजल्ट है, क्या Positive फलादेश है और क्या नेगेटिव फलादेश है। अब दोस्तों, राहु और बुध का जो conjunction है वो Positive तरीके से काम करेगा या नेगेटिव तरीके से काम करेगा, ये इस बात पे डिपेंड करता है कि राहु और केतु किस भाव में बैठा है, किस राशि में बैठा है, किसके नक्षत्र में बैठा है। यही तय करेगा कि राहु और बुध Positive रिजल्ट देगा या नेगेटिव रिजल्ट देगा। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। उम्मीद करता हूँ आप राहु और बुध का जो conjunction है उसको ईजिली समझ गए होंगे, उसको ईजिली जान गए होंगे। अगर अब भी आपको कोई डाउट है राहु और बुध युति के ऊपर, तो आप उन डाउट्स को कमेंट्स में मुझसे अवश्य पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको मेरे अगले वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम से मिलते रहें। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय बाय दोस्तों।